Hi everyone, welcome back to my channel. तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो में क्या
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही इजी तरीके से मटर पनीर की रेसिपी। मटर पनीर की सब्ज़ी बहुत ही अलग अलग तरह से बनाई जाती है तो उसका स्वाद भी अलग अलग आता है। तो एक रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही इजी है और जो पनीर और मटर का कॉम्बिनेशन होता है वो तो बहुत ही लाजवाब होता है। तो चलिए हम इस रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में दो से तीन टेबलस्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद यहाँ पर मैंने दो प्याज को इस तरह के रफली चॉप करके डाला है। तो प्याज को हमें ज़्यादा मशी नहीं कर लेना है, सिर्फ़ ट्रांसलूसेंट होने तक ही हमें इसे भूनना है। प्याज को थोड़ी देर भूनने के बाद यहाँ पर प्याज जो है वो ट्रांसलूसेंट हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट। तो अदरक और लहसुन की पेस्ट को हमें कच्चा स्वाद जाने तक भूनना पड़ता है। तो दो मिनट इसे भून लेते हैं, फिर बाद में हम इसमें ऐड करेंगे टमाटो। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटो लिए हैं रफली चॉप करके, उसे भी हम डाल देंगे। और फिर सेम हमने जिस तरह से प्याज को भुना है, टमाटो को भी उसी तरह से भून लेना है। और टमाटो हमें ज़्यादा मशी नहीं करना है। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा स्पाइसी टच देने के लिए दो से तीन ग्रीन चिलीज इस तरह से कट की हुई। और ये थोड़ा सा पकने के लिए हमें नमक भी लगेगा तो हम पाव चम्मच नमक डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे थोड़ा सा जल्दी से सॉफ्ट होने के लिए हमें इसे ढककर रखना पड़ेगा तो दो मिनट के लिए इसे कवर कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने प्याज और टमाटो को सॉफ्ट कर लिया है, ज़्यादा गलाना भी नहीं है। तो इसी स्टेज पर हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और टमाटो प्याज ठंडा होने के बाद हमें इसकी एक अच्छी सी फाइन प्योरी बना लेनी है। प्योरी को तैयार करके हम साइड में रख देंगे और उसी कढ़ाई में मैंने एक से दो टेबलस्पून तेल लिया है। तेल गर्म होने के बाद उसमें ऐड करेंगे डेढ़ टीस्पून जीरा। जीरा क्रैकल होने के बाद उसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर को हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे तेल में और फिर तुरंत ही हमें इसमें ऐड कर देना है बनाई हुई प्योरे। तो जब भी आप गरम तेल में लाल मिर्च पाउडर को भूनेंगे तो ग्रेवी में उसका कलर बहुत ही निखर के आता है। प्योरे को लाल मिर्च पाउडर के साथ मिक्स करने के बाद हमें इसमें डालना है पाव चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर।
और फिर से हमें इसे ग्रेवी के साथ दो मिनट के लिए भून लेना है। ग्रेवी थोड़ी सी थिक होने के लिए मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून भुना हुआ बेसन डाला है। तो बेसन डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको ज़्यादा गाढ़ी वाली ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इस ग्रेवी से सारा मॉइस्चर जाना चाहिए, इसलिए हम थोड़ा सा इसे कवर भी करके रख देंगे। तो हमें इसे कुछ पाँच से छः मिनट के लिए भून लेना होता है। क्योंकि हमने इसमें टमाटो, प्याज कच्चे ही डाले थे तो इसे हम अच्छे तरीके से भूनने के बाद ही बाकी की चीज़ें ऐड कर देंगे। तो जितनी देर तक आप इसे भूनेंगे, इसका जो कच्चा स्वाद है वो निकल जाएगा। तो उसके बाद हमें इसमें ऐड कर देना है हरे मटर। ये फ्रोज़न मटर नहीं है, फ्रेश मटर है। तो इसे भी हमें कवर करके रखना होगा। तो इसे पहले मिक्स कर लेते हैं और ये मैंने कुछ एक कप हरे मटर लिए हैं। तो हरे मटर को हमने ग्रेवी के साथ पका लेना है ताकि हरे मटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। तो इसे हम दो से तीन मिनट तक कवर करके रख देते हैं। अगर आपने फ्रोज़न मटर लिए हैं तो उसे कवर करके मत रखिएगा। अभी ग्रेवी की बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है तो उसमें हम अब डाल देते हैं पानी ताकि ग्रेवी हमारी नीचे से जले ना, क्योंकि इसमें जो मॉइस्चर था वो अभी निकल गया है। और गर्म पानी का इस्तेमाल करिएगा और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आपको कितनी चाहिए उसके ऊपर आपको इसमें पानी ऐड करना होगा। तो जब भी हम मटर पनीर बनाते हैं, थोड़ा सा देसी स्टाइल से बनाते हैं तो थोड़ा सा पतली वाली ग्रेवी अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर करीबन आधे से पौना ग्लास पानी डाला है। अब इसमें हम स्वादानुसार नमक डाल देते हैं। नमक हमने पहले भी डाला था, याद रखिए। तो इस तरह से मैंने थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी डालकर ग्रेवी को एडजस्ट कर लिया है। तो अब इसी स्टेज पर हमें डालना है पनीर। तो पनीर के ये क्यूब्स है 200 ग्राम पनीर है। तो हरे मटर को हमने थोड़ा सा सॉफ्ट कर ही लिया है, उसके साथ साथ हमें पनीर को भी सॉफ्ट कर लेना होगा। तो दो मिनट के लिए हम इसे ढककर रख देते हैं। तो दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि इसमें से ऑयल भी सेपरेट हो चुका है और पनीर के साथ साथ मटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसमें से अभी बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। तो फाइनल टच देने के लिए हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून गरम मसाला और थोड़ी सी बारीक कट की हुई धनिया पत्ता भी डाल देते हैं। तो इसमें हमने गरम मसाला ऐड किया है तो वो थोड़ा सा कुक होने के लिए गैस पर हम इसे एक मिनट के लिए रख देंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे।
तो यहाँ पर हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है इसका टेक्सचर, इसका कलर। तो रेस्टोरेंट से भी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होती है। आप इसे नान के साथ या फिर रोटी, बटर रोटी के साथ बहुत ही बढ़िया लगेगी। जीरा राइस, बॉइल्ड राइस, किसी के साथ भी ये बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो जल्दी से ट्राई करिए इस रेसिपी को।
तो अगर आपको ये आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही मैं बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। Be happy and stay healthy. Thank you.